Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ Fire and Safety Checklist कैसे बनाई जाती है, उसमें हम क्या-क्या पॉइंट्स रखते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी और इसका इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस क्या है Fire and Safety में। अगर हम चेकलिस्ट बनाते हैं तो हमें आ, ऐसी क्या चीज़ें होती हैं जिन्हें हम रोक सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए, तो अभी तक तो हमने जाना था कि इंस्पेक्शन और ऑडिट के बारे में। अब इंस्पेक्शन और ऑडिट तो हमने जान लिया। अब इंस्पेक्शन और ऑडिट अगर हम चेकलिस्ट की हेल्प से करते हैं तो ये हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। इससे क्या है, हमारे डॉक्यूमेंट्स तो तैयार हो ही जाएंगे, साथ ही हमें हमारे पास एक नोट डाउन रहेगी सारी चीज़ें कि हमने ये ये चीज़ें चेक की थी, ठीक है। चेकलिस्ट एक इजी वे है सारी चीज़ों को चेक करने का और मेंशन करके एज अ डॉक्यूमेंट रखने का, ठीक है। ठीक है, तो चेकलिस्ट मेंटेन करना बहुत कंपलसरी है। अ, ये एक तरह का फर्स्ट एड है, ये समझ लीजिए सेफ्टी के लिए फर्स्ट एड है जो हम करते हैं, फर्स्ट स्टेप रहता है ये सेफ्टी के रिगार्डिंग, ठीक है। इससे क्या होता है, जो भी काम हमने देखा था, जो भी हमने ऑब्जर्व किया था, जो भी अनसेफ एक्ट या कंडीशन हमने देखी थी बनते हुए, उन सब पे हम इजीली और अच्छे से वर्क कर सकते हैं अगर हम चेकलिस्ट मेंटेन करके रखते हैं तो, ठीक है। अब चेकलिस्ट में हम पॉइंट क्या-क्या रख सकते हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए, तो इस तरीके से हम अपनी Fire Safety Checklist maintain कर सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं। Have the right equipment, क्या हमारे पास सारे इक्विपमेंट्स हैं, ठीक है। तो क्या है, हमें एक्सटिंग्विशर चेक करना है, स्प्रिंकलर सिस्टम हमारा वर्क कर रहा है या नहीं, smoke detector, fire alarm work कर रहा है या नहीं, इमरजेंसी एग्जिट्स जो हैं वो साइन के थ्रू इंडिकेट हैं या नहीं। हमेशा याद रखिएगा, जो भी आपका एग्जिट डोर है, हमेशा टू डोर्स तो होने ही चाहिए, ठीक है। जो एग्जिट डोर है वो मेंशन होना चाहिए और जो आपका इवैक्यूएशन पाथ है, इवैक्यूएशन यानी जिस जगह पे आप हैं और आग लग गई और अभी आपको भागना है, तो इवैक्यूएशन पाथ जो है वो सबको नीट एंड क्लीनली उसका जो मैप है वो मेंटेन रहना चाहिए और पूरे जितने भी वर्कर्स हैं, जितने भी Employees हैं, उन सबको evacuation plan पता होना चाहिए। आप ऐसे इसको मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और, जैसे कि आपने इंस्पेक्शन किया, तब आपने देखा कि कोई भी आपका एग्जिट डोर है, एग्जिट वे है, वहाँ पर जो पाथवे है, मतलब जो जाने का रास्ता है, वहाँ पर कुछ सामान गिरा पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से अगर आग लगती है या कोई भी एक्सीडेंट होता है तो लोग अगर भाग के जाते हैं तो वो वहाँ पर गिर भी सकते हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स वो फेस कर सकते हैं। तो इसमें ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं, जब भी आप अपनी चेकलिस्ट प्रिपेयर कर रहे हैं तो जो भी आपने ऑब्जर्व किया उन पॉइंट्स को भी आप मेंशन कर सकते हैं। इसमें तो सिर्फ, अ, फोर फाइव पॉइंट्स हैं, बट पर आप क्या है अपने ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग इसकी चेकलिस्ट खुद से मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है।
और इसके साथ साथ ये तो हो गया आपको ऑब्ज़र्व करना कि ये सारी चीज़ें इंडस्ट्री में या WorkPlace पे इतने ख़तरे थे और ये सारी चीज़ें आपने चेक की और ये चेक करना ज़रूरी भी होता है। जैसे कि अब एक्सटिंग्विशर है, अभी मान लीजिए कोई एक्सीडेंट हुआ होगा आपके यहाँ छोटा मोटा फायर का, जिसकी वजह से वो एक्सटिंग्विशर आपने यूज़ कर लिया, अब उसकी रिफिलिंग भी तो करानी होगी, उसको रखना होगा, तो ये भी आपको चेक करना होगा कि कोई ऐसा तो नहीं कोई एक्सटिंग्विशर जो आसपास है वो खाली हो, तो रिफिलिंग भी आपको उसकी करा के रखनी होगी। उसके बाद जो भी इक्विपमेंट्स है फायर एंड सेफ्टी के, जो भी फायर फाइटिंग के लिए इक्विपमेंट्स है वो सारे होना बहुत कंपलसरी है। तो ये बात होगी इक्विपमेंट्स की, हम इक्विपमेंट्स की चेकिंग करते रहना चाहिए, fire detector, smoke detector monthly check करते रहना चाहिए, extinguishers का प्रेशर चेक करते रहना चाहिए, ठीक है। उसके बाद बाकी क्या चीज़ हम कर सकते हैं, देखिए अपना जो भी स्टाफ है आपका, आपके यहाँ जो भी Employees हैं उनको ट्रेनिंग देना, वो वेल ट्रेंड होने चाहिए फायर एंड सेफ्टी को लेके, ठीक है। उसके बाद आपको फायर ड्रिल्स करानी चाहिए at least once in a week, पूरे हफ्ते में एक बार तो होनी ही चाहिए फायर ड्रिल, ठीक है। उनको पूरा अवेयर करना चाहिए extinguishers के बारे में, फायर एंड सेफ्टी इक्विपमेंट्स के बारे में, ठीक है। और जो भी आपका इमरजेंसी या हेल्पलाइन नंबर है उसको हमेशा डिस्प्ले पर रखना चाहिए, मतलब ऐसा लिखा हुआ रहना चाहिए जो कि इजीली किसी भी वर्कर को या एम्प्लॉय को इजीली दिखे, ठीक है। तो इस तरीके से आप चेकलिस्ट अपनी प्रिपेयर कर सकते हैं और इन पर वर्क कर सकते हैं। देखिए फिर उसके बाद जब आप ये चेकलिस्ट प्रिपेयर कर लेते हैं, इससे आपका काम भी आसान हो जाएगा, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारे पॉइंट्स नहीं लिखना होंगे, ऑलरेडी आपके पास पॉइंट बने होंगे और येस और नो आपको इसमें फिल करना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका वर्क भी इजी हो गया और डॉक्यूमेंट भी प्रिपेयर हो गया आपके रिगार्डिंग किए हुए वर्क का, ठीक है। जो भी आपके द्वारा किया गया वर्क है उसके बा उसके बारे में पूरी एक डॉक्यूमेंट तैयार हो गई, ठीक है। चेकलिस्ट मेंटेन करके आप अपने WorkPlace को सेफ्टी सेफ भी रख सकते हैं और आग से भी बचा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आप Fire Safety Checklist एक और तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं। देखिए जैसे कि जो भी यहाँ से आपका फर्स्ट जो इन्फॉर्म जो भी है पॉइंट है वो ये है कि जहाँ से भी आपका एग्जिट डोर है वो एकदम क्लियर होना चाहिए। आपके पास पूरा फायर फाइटिंग का जो इक्विपमेंट है वो सारे अवेलेबल होना चाहिए। फायरमैन एक्स हो गया, जैसे कि एक्सटिंग्विशर हो गया, हॉस पाइप हो गए, बाकी सारी चीज़ें बिल्कुल अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपके यहाँ जो भी स्मोक डिटेक्टर, फायर डिटेक्टर जो भी लगे हुए हैं वो सारे वर्किंग कंडीशन में होने चाहिए और उनकी रेगुलरली चेकअप करना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। एटलीस्ट आपको बैटरीज़ भी चेक करते रहना चाहिए, ऐसा ना हो कि बैटरीज वीक हो गई हो जिसकी वजह से वो एट अ टाइम वर्क ही ना करे, ठीक है। उसके बाद आपका जो इवैक्यूएशन पाथ है, इवैक्यूएशन प्लान है वो भी एकदम क्लियर होना चाहिए। सबको उसके बारे में पता होना चाहिए कि evacuation plan क्या है।
देन उसके बाद आपको अपना स्टाफ जो भी है, Employees जितने भी हैं, उन सबको भी ट्रेन रखना चाहिए। उनको Fire Safety की ट्रेनिंग रेगुलरली देनी चाहिए, जिससे वो वेल ट्रेंड हो और उन्हें भी पता चले कि कभी आग लगती भी है तो उन्हें क्या करना चाहिए, स्टार्टिंग कहाँ से करनी चाहिए, ठीक है। तो ये भी ज़रूरी है। उसके बाद एक्सटिंग्यूशर जो भी है वो कब रिफ़िल हुआ था, उसकी रिप्लेस्ड कब हुआ था, ठीक है, उन सब की चीज़ें भी चेक करके रखना ज़रूरी है। पूरा एक्सटिंग्यूशर के बारे में पूरा मेंटेन करके रखना ज़रूरी है। उसके बाद इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो भी हैं आपके यहाँ, इलेक्ट्रिकल सिस्टम है, उनको भी मेंटेन करके और चेक करना चाहिए रेगुलरली। ऐसा ना हो कोई भी इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट की वजह से आपके Workplace पे फायर जो है, आग जो है वो लगना शुरू हो जाए। तो ऐसे नाइन पॉइंट्स और ऐसे भी कई सारे पॉइंट्स हैं जो आप अपनी चेकलिस्ट में उनको रख सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ फायर फायर के रिगार्डिंग पॉइंट्स थे जिन पे आप ध्यान दे सकते हैं और खुद से भी आप अपनी चेकलिस्ट प्रिपेयर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप चेकलिस्ट मेंटेन करके अपना वर्क ईजी बना सकते हैं और अपना एक डॉक्यूमेंट्स भी प्रिपेयर कर सकते हैं इसके अकॉर्डिंग चेकलिस्ट मेंटेन करके, ठीक है। और इस, इसकी, इसी तरह से चेकलिस्ट मेंटेन करने के साथ साथ आपका Workplace जो है वो सेफ़ एंड सिक्योर भी होगा, एक्सीडेंट्स लेवल भी कम होंगे और आपकी रेगुलर इंस्पेक्शन की वजह से ऐसा कोई भी एक्सीडेंट नहीं हो पाएगा। तो चेकलिस्ट कैसे बनाना होता है और उसका क्या रोल है ये आज आपको पता चल गया। So thank you.